हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे दोस्तों आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। तो सऊदी अरब में जो लोग काम करने वाले हैं और जिसके ऊपर Huroob लगा हुआ है या जिसका Final exit expire हो गया है या जिसका अकामा एक्सपायर हो गया या जिसके पास अकामा ही नहीं है, अकामा बना ही नहीं है, तो आप लोगों को क्या करना है, ठीक है। इंडियन एम्बेसी ऑफ रियाद ने आप लोगों के लिए एक लिंक प्रोवाइड किया है, यानी कि एक फॉर्म है, आपको वो फॉर्म भरना है। वो फॉर्म में पूरा अगर आप डिटेल्स भर देते हैं तो आपके जो आपके ऊपर कुछ भी रहने दो, आपको एम्बेसी वाले भेजने की कोशिश करेंगे। मैं लास्ट वीडियो बनाया था दोस्तों, आप लोगों को पता होगा, Huroob वालों के लिए एम्बेसी ही कर सकती है, एम्बेसी के अलावा दूसरा कोई बंदा काम नहीं कर सकता। ये बात आपको दिमाग में रखना है, आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, आपको ये फॉर्म को अच्छे से भरना है। आपको वो फॉर्म कैसे भरना है आपको आगे वीडियो देखने को मिलेगा, ठीक है। वो वीडियो देख करके जो है फॉर्म भर लेना, जिसको बॉर्डर नंबर बोलते हैं दोस्तों। बॉर्डर नंबर जो है जिसका विजिट वीज़ा होता है, जब वीज़ा लगता है तभी बॉर्डर नंबर दिया जाता है, वही बॉर्डर नंबर होता है। बाकी का जो अकामा होल्डर होते हैं वो अकामा नंबर अपने पास रखे हुए हैं, या फिर अकामे का जिराक्स कॉपी भी है तो उसका नंबर जो होता है वो नंबर आपको डालना होता है, अपने passport वगैरह की डिटेल्स डालना होता है। तो दोस्तों अभी तक जो है इंडियन एम्बेसी ने embassy uh, due to contact or effort made by the embassy 549 Indian Indian nationals uh, in the expired iqama, पाँच सौ उनचास लोगों का इकामा एक्सपायर हो गया था, वो लोगों को इन्होंने uh, जाने की तैयारी कर दी वो लोगों की, यानी कि उनको एग्जिट लगा दिया है। फिर and 3032 Indian national in Huroob category have since been granted final exit by the Saudi authority. Embassy is also following up final exit applications. यानी कि 3032 लोगों का Huroob लगा हुआ था, ये लोगों का भी Final exit के लिए इन्होंने तैयारी कर लिया है। अगर और कोई लोग है Huroob वाले, Huroob जिसका है या Final exit जिसका है या इकामा नहीं है, आ, passport गुम हो गया, passport भी एक्सपायर हो गया, परवाह नहीं है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया जाएगा, वो लिंक पे जाइए, अपना फॉर्म फिलअप कर दीजिए, इंडियन एम्बेसी आपको यहाँ से निकाल देगी और अपने मुल्क को वापस कर देगी। सीरियस बात बोल रहा हूँ दोस्तों, आपको ये वीडियो पूरा देखना है और शेयर करना है। जो बंदा Huroob में फंसा हुआ है, जिसके पास अकामा नहीं है और जिसका Final exit expire हो गया है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, passport भी नहीं रहेगा, चलेगा आपके पास, ठीक है। आपको ये फॉर्म को भरना है, किसी भी हाल में फॉर्म को भरना है। तो चलिए देखते हैं फॉर्म को कैसा भरते हैं। फॉर्म भरने के बाद में आपको सबमिट करना है, उसके बाद आपका काम हो जाएगा। लेकिन आपको मैसेज वगैरह बाद में आएगा दोस्तों, पूरा चेकअप होने के बाद आपका व्हाट्सअप नंबर डालना होता है, फिर आपका इंडिया का भी नंबर डालना होता है। ये लोग पूरा जानकारी हासिल करेंगे, यानी कि पूरा आपके बारे में सर्च करेंगे, उसके बाद में आपका काम पूरा पक्का कर देंगे, आपको इधर से वटा देंगे, सीधा इंडिया भेज देंगे, ठीक है ना। वीडियो पूरा देखना और लाइक एंड शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर लेना Daily Shaeer Vlog को। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैंने Twitter में रिट्वीट करके रखा हुआ है, ये इंडियन एम्बेसी का लिंक है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने दिया है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। इस पर टच करना है आपको, मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप टच कर सकते हैं इस लिंक को। ऐसे चालू हो जाएगा, आप देख सकते हैं एम्बेसी ऑफ इंडिया करके। और यहाँ क्या है, request form, request form for final exit visa for person with expired iqama और Huroob status. अगर आपका Huroob में लगा हुआ है या आपका इकामा एक्सपायर हो गया है या आपका एग्जिट वीज़ा एक्सपायर हो गया है तो भी आप ये भर सकते हैं फॉर्म। यहाँ देख सकते हैं आप, ऐसा आएगा। इसके बाद यहाँ request request form for final exit करके नीचे दिखा रहा है आपको, इस पर टच करना है। उसके बाद ऐसे निकल जाएगा, ठीक है, ऐसे खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हिंदी में क्या क्या लिखा हुआ है, अगर आप हिंदी में पढ़ सकते हैं तो हिंदी में, इंग्लिश में तो इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। उसके बाद पहले आपको नाम लिखना है, जो passport पे आपके नाम है वो नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पर अरबिक में एज पर इकामा, अरबिक में नाम लिखना है, आपके इकामे का जो नाम है, इकामे के ऊपर जो नाम है वो अरबिक में यहाँ लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर लिखना है, फिर आपके मोबाइल नंबर व्हाट्सअप का जो मोबाइल नंबर है वो लिखना है आपको यहाँ पर। उसके बाद मोबाइल नंबर इंडिया का जो मोबाइल नंबर है वो लिखना है और Email आईडी लिखना है आपको। Email आईडी कंपलसरी होता है दोस्तों, बगैर Email आईडी के काम नहीं चलने वाला। अब यहाँ पर आपको passport के डिटेल्स देना है, यहाँ पर आप passport नंबर डालना है, फिर passport का एक्सपायरी डेट डालना है। उसके बाद passport is valid और नो यहाँ पर टिक्स करना है आपको। ये जो राउंड राउंड दिख रहे हैं छोटे छोटे टिप के, इस पर टिक करना है। passport एक्सपायर्ड हो गया तो एक्सपायर्ड लिखना है, passport लॉस्ट हो गया तो लॉस्ट लिखना है, ठीक है। Emergency certificate valid, emergency certificate valid, यानी इमरजेंसी सर्टिफिकेट के लिए आपको ऊपर टच करना है। उसके बाद इमरजेंसी सर्टिफिकेट एक्सपायर्ड हो गया तो उसके ऊपर भी आप टच कर सकते हैं लास्ट वाले ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पर आपको passport की जो passport कॉपी, passport की जो कॉपी होती है, फ्रंट वाला जो पेज होता है उसको फोटो मार करके यहाँ चॉइस फाइल पे जो है टच करके आप जो passport की फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ आपको अपने अखामे का डिटेल्स डालना है या बॉर्डर नंबर, जैसे विजिट वीज़ा पे जो लोग आते हैं उनके पास अखामा नहीं होता है तो उनको बॉर्डर नंबर दिया जाता है, जहाँ पर वीज़ा लगता है वहाँ पर ही दिया जाता है। तो आप बॉर्डर नंबर क्या होता है आप चेक कर ले। उसके बाद जो है यहाँ पर अगर आपका पास बॉर्डर नंबर है तो बॉर्डर नंबर डाल सकते हैं, फिर इकामा नंबर डालना है तो इकामा नंबर डाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखो आपको एक ऑप्शन भी बता रहे हैं what is border number, आप इस पर टच करेंगे तो आपको वो भी पता चल जाएगा। आपके अखामे का यहाँ पर डेट डालना है, एक्सपायर है या कैसा है, आपके अखामे का डेट डालना है। उसके बाद इकामा स्टेटस की स्थिति, यहाँ पे Huroob है क्या है आपको देखो यहाँ पर बता रहे हैं, आपको ये कंपलसरी डालना है, ठीक है ना, चेक Huroob स्टेटस। और इकामा एक्सपायर्ड और not issue, अगर आपका इकामा एक्सपायर है तो यहाँ ऊपर टच करना है, या फिर आपके पास इकामा ही नहीं है तो यहाँ पर ऊपर ही टच करना है, ठीक है। Huroob रन अवे, यानी कि आप भागे हुए हैं, आपके पास इकामा है लेकिन आप भाग गए हैं कफील के पास से, तो यहाँ पर कुछ सेकंड वा, सेकंड वाले ऑप्शन पे टच करना है, ठीक है। मतलूब पुलिस केस, अगर आपके ऊपर कोई पुलिस वाला केस है तो आपको तीसरे नंबर पे टच करना है, ये तीसरे चौकोनी बॉक्स पे। फिर पेंडिंग वायलेशन और फाइन्स, अगर आपके ऊपर कोई फ़ाइन वगैरह है पेंडिंग में तो आप यहाँ चार नंबर वाले डब्बे पे टच कर सकते हैं, ठीक है ना। आपके ऊपर अगर पूरे भी लगे हुए हैं तो पूरे पे आप टच करना, ठीक है। आपके अखामे की एक फ़ोटो मारना है फ़ोन से ही, फिर यहाँ चॉइस फाइल पे जो है टच करके जो है आपकी अखामे की फ़ोटो को अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ वीज़ा डिटेल्स, अगर आ, आपके पास जो वीज़ा है, वीज़े का कौन सा प्रकार है यहाँ पर देख सकते हैं, टाइप यहाँ पर लिखना है आपको। उसके बाद जो है नेम ऑफ कंपनी, अगर आप कंपनी में काम करते हैं तो कंपनी का नाम लिखना है, या फिर आप हाउस ड्राइवर है तो प्राइवेट ड्राइवर करके लिखना है, ठीक है ना। कॉन्टैक्ट नंबर ऑफ स्पॉन्सर, यानी आपके मालिक का नंबर, आपके कफील का नंबर या कंपनी का नंबर आपको कंपलसरी डालना होता है, क्योंकि अगर आपके ऊपर केस वगैरह रहेगा तो ये लोग कॉल करके पूछ लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद में आपने ये सब कुछ काम कर दिया, उसके बाद ये पढ़ना है आपको। मैं इस बात की घोषणा करता हूँ कि ऊपर दी गई सभी जानकारी मेरे सर्वक्षेत्र ज्ञान के अनुसार सही है। मैं यहाँ भी घोषित करता हूँ कि मेरी कंपनी प्रायोजक पर कोई भी व्यक्ति दवा दवा श्रम शिकायत लंबित नहीं है। मेरे खिलाफ कोई आपराधिक मामला और ऋण लंबित नहीं है। उसको फिर ये पढ़ने के बाद में आपको आई एग्री करके यहाँ पर टच करना है एग्री पे, उसके बाद आपको सबमिट करना है, ठीक है ना। यहाँ से सबमिट कर देंगे आप तो ये जो है फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। मैं यहाँ पर कुछ भी लिखा नहीं हूँ तो इसीलिए मेरे को ऐसा बता रहे हैं आप, आपको लिखना है, उसके बाद में आपको ये काम करना है, ठीक है ना। हाँ जी, तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। आपने फॉर्म सबमिट कर दिया है तो आपको इंतज़ार करना है मैसेज का। व्हाट्सएप में मैसेज आ सकता है, आपको कॉल भी आ सकता है, आपको Email भी आ सकता है, ठीक है। बगैर Email के काम नहीं चलेगा, आपको कंपलसरी Email डालना है। अगर जिस किसी को भी पता नहीं है कि फॉर्म कैसा भरना है, कोई पढ़े लिखे आदमी को पकड़ो, उसको बोलो कि भाई मेरे को ये फॉर्म भरना है, मैं Huroob में लगा हुआ हूँ, प्लीज़ करके उसको रिक्वेस्ट करके जो है आप फॉर्म भरवा सकते हैं। आप आसानी से सऊदी अरब छोड़ करके जा सकते हैं। भाई देखो ये चांस अच्छा है, ये चांस अच्छा मिला है इंडियन एम्बेसी की तरफ से, आप लोगों को इसका फ़ायदा उठाना है और अपने घर को वापस चले जाना है, ठीक है ना। तो चलिए फिर मिलते हैं आपके साथ अगली कोई वीडियो में, जब तक के लिए मासलाम, अल्लाह हाफिज़।